मेरे प्रिये भाई और बेनों स्तोत्र ग्रंद एक प्रेरणा दायक ग्रंद है माना जाता है कि ये ग्रंद राजा दावुद की द्वारा लिखा गया है बहुत सारे अध्याय हैं जो हमारे जीवन के लिए बहुत लाभधायक हैं स्तोत्र 121 उसके वागी एक में हम पढ़ते हैं स्तोत्रकार कहता है मैं अपनी आँखें परवतों के और उठाता हूँ मैं अपनी आँखें परवतों के और उठाता हूँ क्या वहाँ से मुझे सहायता मिलेगी जिसने स्वर्ग पृति को बनाया है वही मेरी सायता करता है एक द्रिड विश्वास और भरोसे से भरीवी प्रार्वना है स्तोत्रकार कहता है कि मैं अपने आगे परवतों के उर उठाता हूं क्या वहाँ से मुझे सायता मिलेगी जिसने स्वर्ग और पृति को बनाया है वही मेरी सायता करता है मैं एक बेहन को जानता हूँ जिसका पती शराबी था और शराब पी कर उसने अपने घर की सारी संपत्ति को एक तरह से बेच डाला और दुर्भागी वर्ष वो कैंसर से मर गया मरते समय तक वो ईश्वर से और लोगों से मेल मिलाब कर चुका था लेकिन जब वो मरा था उस समय उसने अपनी पत्नी और तीन बेटियों और एक बेटे के लिए क्या छोड़ के गया था मात्र छोटी सी जमीन और दो कमरे के एक घर है वो बहन बहुत प्रारतना करने वाली थी दिन रात प्रारतना करती थी जब जीवन में दुख आ जाते हैं तो लोग प्रारतना करने लगते हैं शराबी पती के कारण और बच्चों के भविश्य के बारे में सोचकर वो नारी बहुत प्रारतना करती थी उस बैन ने मुझसे कहा कि जब पती का दिहान तुआ उस समय उसने बैबल खोला तो उसको यही वाचन मिला था मैं अपने आँखें परवतों के और उठाता हूँ मैं अपने आँखें परवतों के और उठाता हूँ क्या वहाँ से मुझे साहिता मिलेगी जिसने इस वर गवपृति को बनाया है वही मेरी साहिता करता है उस बैन ने वास्तों में प्रभू पर भरुसा रखा और प्रभू के भरुसे के सहारे उसने अपने तीनों बेटियों को नर्स बनाया और एक बेटे को इंजिनियर बनाया आज सारे बच्चे अच्छे खासे हैं स्तोतरकार कहता है कि मैं अपने आँखें परवतों क्यों उठाता हूँ ये परवत कौन सा परवत है सियोन परवत सियोन परवत जिस पर पवित्र नगर यरूसलिम बसा हुआ था और जहां पर यहूदियों का एक मात्र मंदिर यरूसलिम मंदिर निर्मित था यहूदियों का एक ही मंदिर था उनके बहुत सारे प्रातना भवन थे जो सभागरा कहलाते थे लेकिन एक ही मंदिर था यरूसलिम मंदिर जहां पर यहूदी लोग बलिदान चाहते थे प्रभु का सान्य देखने महसूस करने आया करते थे और इसलिए वे यरुसलेम की ओर मुड़ते थे तो बड़े आदर के साथ मुड़ते थे सियोन परवत की ओर मुड़ते थे बड़े आदर के साथ मुड़ते थे उसकी और देखते थे येरुसले मंदर उनके लिए आशा का केंद्र था आस्था का केंद्र था इसलिए जब भी वे प्रार्थना करते थे उस और देखकर प्रार्थना किया करते थे हम दानियल के ग्रंद के अधियाइच्छे उसके वाकिय ग्यारा में पढ़ते हैं दानियल बाबुल में निर्वासित था परदेश में रहते वे भी दानियल अपने जीवित ईश्वर की आरादना किया करता था वहाँ पे लिखा हुआ है वो अपने घर के उस दरवाजे को खूलता था जिस और यरुसलेम था और प्रति दिन तीन बार अपने प्रभी ईश्वर को धन्यवाद की प्रातना चाहा करता था यरुसलेम जाना यहुदियों के लिए बड़े आनन का भी शह था प्रभी यसु यरुसलेम मंदिर में चाहाए गये थे बारे साल की उमर में यरुसलेम मंदिर में खो गये थे यप पाये गये थे और यरुसलेम मंदिर अक्सर जाया करते थे और वहाँ पर लोगों चुको शिक्षा दिया करते थे यरुसलेम सियोन परवत यहुदियों के लिए एक बहुत बड़ी आस्था का केंद्र था इसलिए यहूदी बराबर हर वर्ष त्योहार मनाने के लिए यरुसलिम मंदिर जाय करते थी और जब लोगों को ये खबर दी जाती थी कि त्योहार का समय आ गया है उस समय तुरही बजाई जाती थी या ढोल बजाई जाता था लोगों को बताने के लिए कि यरुसलिम जाने के समय आ गया है स्तोत्र 122 वाकिए एक में हम पढ़ते हैं मैं कितना आनंदित हुआ जब मुझे सुनने को मिला कि चलो हम ईश्वर के मंदर में चले तो यरुसलिम मंदर यहुदियों के लिए आनंद आशा और आस्था का केंद्र था हम लूकस के सुजमाचार की अधियाई दो में पढ़ते हैं कि यूसफ और मा मर्यम येशु को यरुसलिम मंदर ले गए और वे दोनों घर वापस आए और येशु खो गए और येशु को ढूंडते ढूंडते तीसरे दिन वे यरुसलिम मंदर पहुंच गए और उन्होंने देखा कि येशु शास्तियों के बिच बैठे हुए हैं और उनसे वाद विवाद कर रहे हैं उनकी मा मरियम ने उनसे पूछा कि बैठा तुमने हमारे साथ ऐसा क्यों किया तुम्हारे पिता और मैं कितना वीहल होकर तुम्हें ढूंड रहे थे तो येशु ने क्या जवाब दिया बहुत सुन्दर है येशु ने कहा मुझे ढूंडने की क्या जरुट थी कि आपको नहीं मालूम था कि मैं अपने पिता के भवन में हूँगा कि आपको पता नहीं था कि मैं अपने पिता के भवन में हूँगा प्रभी येशु येरुसलेम मंदिर को अपने पिता का घर कहते है एक तरह से प्रभी एसु अर विश्वासी को अर मसी को भी याद दिला रहे हैं क्या तुम्हेंने मालुम कि तुम्हें पिता के भवन में होना चाहिए कि आपको नहीं मालुम था कि मैं अपने पिता के भवन में हूँगा पिता के भवन से दूर जाने से क्या होता है हम जानते हैं लूकस के सुसमाचार के अध्याई पंद्रह में हम पढ़ते हैं उड़ाओ पुत्र के बारे में जो संपत्ती का अपना हिस्सा लेकर पिता के भवन से दूर चला जाता है परदेश चला जाता है और उस संपत्ती को उड़ा देता है गंदगी और बुराई में उड़ा देता है अंद में वो सुवर चराने लगता है जब वो पिता के भवन से दूर चला गया और तंगी के ओर जाता गया वो तंगी का शिकार होता गया पिता के भवन से दूर जाने से यही होता है लेकिन जब वो वापस आ जाता है पिता के भवन की और पिता उसे वस्त दिलाता है अंगुठी दिलाता है चपल दिलाता है उसके आदर में भोज की तहारी करता है जो उसने खोया था वो सब पिता के भवन में वापस आने से वो पा जाता है हमारी भी कहानी कुछ है उड़ाँ पुतर की कहानी जैसी है प्रभीयशु ने मा मरियम से का कि आपको नहें मालुम कि मुझे अपने पिता के घर भाओं पे होना चाहिए हो गये हैं यह तो हमारी काहनी है प्रतित दिन मेरे कमरे में कई परिवार आते हैं दूर दूर से करीब करीब सबी समय यही कहता हूं आपकी समस्याओं का कारण यह है कि आप रभू से बहुत दूर चले गए कल ही एक परिवार आया था इवक इवती पहला बच्चा हुआ बहुत जल्दी मर गया और दोनों कह रहे थी कि हम लोग जो सोचते हो होता नहीं है मैंने कहा कैसे होगा जब तक आप पिता के भवन से दूर रहेंगे आप जो सोचते हो होगा नहीं आपको पिता के घबवन में वापसाना है यही समस्या का समाधान है तो प्रभियसु ने कहा कि यह मेरे पिता का भवन है यरुसले मंदिर मेरे अब्बा मेरे डाडी मेरे पापा का घर है स्थोत्र 84 के वाग्य 11 में स्थोत्र कार गयता है हजार दिनों तक और कहीं रहने के अपिक्षा एक दिन तेरे प्रांगन में बिताना अच्छा है हजार दिनों तक और कहीं रहने के अपिक्षा एक दिन तेरे प्रांगन में बिताना अच्छा है दुष्टों के शिविरों में रहने की अपेक्षा ईश्वर के मंदर की सीड़ियों पर खड़ा होना चाहे स्तोत्रकार कहता है हजार दिन अन्यतर रने सच्छा प्रभू के मंदर में उसके प्रांगन में रहना चाहे दुष्टों के शिवरों में रहने के अपेक्षा प्रभू के मंदर की सीडियों पर खड़ा होना अच्छा है प्रभू के मंदर से हमें आनंद प्राप्त होता है उसी अध्याय के वाके पांच में हम पहते हैं तेरे मंदर में रहने वाले धन्य है वे निरंतर तेरा स्नुदिगान करते हैं इसका अंग्रेजी में good news Bible में अनवाद है happy are those who dwell in your house यानि तेरे मंदर में रहने वाले आनंदित हैं तेरे मंदर में रहने वाले कितने आनंदित हैं स्तोत्र 16 उसके वाक्य 11 में पहते हैं स्तोत्रकार कहता है कि तेरे सानिध्य में मुझे परिपूर्ण आनंद प्रापत होता है अंग्रेजी में इसका अनुवाद है In your presence is the fullness of joy तेरे सानिध्य में मुझे परिपूर्ण आनंद प्रापत होता है प्रभु के मंदर में मुझे परिपून आनन्द प्राप्त होता है स्टोत्र चार उसके वाकिय आठ में लिखा हुआ है जो आनन तु मुझे पदान करता है वह उस आनन से गहरा है जो लोगों को अंगूर और गेहुं की अच्छी फ़सल से मिलता है तोत्रगार गयता है तेरी उपस्थिती में मुझे जो आनंद प्राप्त होता है तुझसे मुझे जो आनंद प्राप्त होता है वो अन्य दुनिया के अन्य आनंद से बहुत गहरा है प्रभू के मंदर में हमें आनंद प्राप्त होता है आप जानते हैं प्रभू के मंदर में प्रभू के सानिदे में रहने से आपके जीवन में क्या हो सकता है मैं दो-तिन उदाहरन बाइबल से देता हूँ पहला उदाहरन है सैमुल का उदाहरन सैमुल के पहले ग्रंद के अध्याय तीन में हम पढ़ते हैं सैमुल की मा हन्ना ने सैमुल को प्रभू को अरपीद किया था और अभी सैमुल युवग बन चुका था रात्री का समय था जब मंदिर का पुजारी पुरोहित एली सोया हुआ था और वचन में लिखा हुआ है सैमुल मंदिर में प्रभू की मंजूशा के पास से लेटा हुआ था ये प्रभू की मंजूशा क्या है मूसा को ईश्वर ने दिये दस नियमों को दो पार्टियों में लिख कर उन पार्टियों को एक मंजूर्शे में एक बक्स में रखा हुआ था और उसको हम प्रभू की मंजूर्शा गहते हैं तो सैमॉल उस मंजूर्शा के पास लेटा हुआ था रात का समय था मंदिर में था सैमॉल को आवाज आई सैमॉल सैमॉल Samuel ने सोचा कि पुरुईत ने मुझे बुलाया है और वो दौड़कर एली के पास जाता है कहता है कि आपने मुझे बुलाया है उसने का नहीं तो फिर Samuel लेड़ गया फिर Samuel को वाज आई Samuel Samuel फिर चला गया फिर पुरुईत ने का कि मैंने तुम्हें नहीं बुलाया जब तीसरी बार इस तरह हुआ तो पुरुईत को लगा कि इश्वर Samuel से बात करना चाता है और इसलिए एली ने कहा कि बेटा अगली बार सुनाए देगी आवाज तो कहना बोल प्रभू तेरा दास सुन रहा है ऐसा ही हुआ और Samuel से प्रभू बोलने लगे Samuel से प्रभू ने इस्राइल के बारे में एली के परिवार के बारे में Samuel के भविशे के बारे में बताया उसी अध्याय के वाकिय उन्नेस में पढ़ते हैं कि प्रभी ईश्वर ने Samuel से जो कहा उसमें से एक भी वचन धरती पर गिरने लिया गया इश्वर ने यानि एक एक वचन Samuel के जीवन में पूर्ण हुआ Samuel इस्राइल का नायक बना Samuel इस्राइल का नियाधिश बना नियायकरता बना और Samuel ने इस्राइल के लिए बड़े बड़े राजाओं को अभिशेक दिया ये सब कब हुआ जब Samuel प्रभू के मंदर में लेड़ा हुआ था बजार में नहीं था शैनक अच्छ में नहीं था बजार में नहीं था बलकि प्रभू के मंदर में लेड़ा हुआ था एक दूसरा उदार अनलीच ये सियास नेभी का गरंद अदियाई छे वहाँ पे लिखा हुआ कि सियास ये मंदर में बैठा हुआ था और अचानक इस सियास प्रभू की महेमा से ढग गया और इस सियास ने कहा कि हाई मैं मर जाओंगा क्योंकि मैं पापी हूँ मैं पापी होंट वाला मनुश्य हूँ और ऐसे लोगों की बीच रहता हूँ जो पापी होंट वाले हैं और मैंने प्रभू की महेमा को देखा है मैं मर जाओंगा तब वेदी पर से एक सराफिम एक दूत जलते वे अंगारे को लेकर आया सामुल के होंटों को सपर्शी किया और कहा कि लो तुम शुद्ध हो गए हो उसके बाद प्रभू ईश्वर से अवाज आई मैं किसे बेजी हूँ अपने संदेश वाग के रूप में इस्यास ने कहा मुझे बेज पापी होंट वाला चुगली करने वाला गाली देने वाला गंदगी बोलने वाला इस्यास प्रभू के मंदर में बैठा हुआ था और ईश्वर ने उसे एक महान नभी के रूप में नियुक्त किया इस्यास कहां बैठा हुआ था प्रभू के मंदर में बजार में नहीं था प्रभू के मंदर में ये होता है एक तीसरा उदारन में आपके सामने रखता हूँ जाकरिया का उदारन लुकस के सुसमाचार के अध्याए एक उसके वाकिए आठ से मपढते है योहन बप्तिस्ता के पिता एलिजबत का पती जगरिया निसंतान था पुरोही था और मंदिर के अंदर प्रभू की वेदी के सामने वो धूप चाहा रहा था वचन में लिखा हुआ कि सारी जनता बाहर खड़ी थी और जगरिया धूप चाहा रहा था मंदिर में जब वो अकेले प्रभू के सानिदे में था उस समय उसे स्वर्गदूत दिखाई दिया और स्वर्गदूत ने कहा कि डरिये नहीं आपकी प्रार्थना सुनी गई क्या के लिए प्रार्थना करता था जखरिया एक संतान के लिए आपकी प्रार्थना सुनी गई आपकी पत्नी एलिजबत गर्भ होती होंगी और एक पुत्र वसो करेंगी और उसके बाद पूरा विवरन दिया गया है जब जखरिया प्रभू के सानिदे में प्रभू को धूप चाहा रहा था उस समय उसके परिवार में एक चमतकार होता है उसकी बूरी पत्ने का गर्भ खुल जाता है जब प्रभू के सामने आप प्रार्थना में लीन हो जाते हैं उस समय आपके परिवार में चमतकार होते हैं When you go into deep prayer in the presence of the Lord great miracles will happen in your family in the field where you work जब आप गैरी प्राथना में प्रबु के साथ जोड़ जाते हैं तो आप से जोड़े हुए कई बातों में चमतकार देखने को मिलेंगे तो प्रबु की मंदर में ये होता है ये प्रभु की मंदिर का अर्थ क्या होता है प्रभु का सानिधिय, प्रभु की उपस्थिती, प्रभु की उपस्थिती में ऐसे बहुत बड़े बड़े चिन और चमतकार प्रकट होते हैं, इंदि में एक शब्द है उपासना, हमारे आस्रम में उपासना कुटीर है उपासना का मतलब क्या है उपासना यानि पास बैठना आसन लगाना आप अगर चूले के पास बैठेंगे तो क्या होगा चूले की गर्मी आपके शरीर में प्रवेश करेगी चाहे आप चाहे या ना चाहे आप धूप में बैटेंगे सूरज की केरणों की गर्मी आपके शरीर में प्रवेश करेगी ये आप चाहें या ना चाहें जब आप प्रभू के सानिदे में बैठते हैं ये ही होता है कई लोग बड़ी समस्याएं लेकर आश्रम में आते हैं मैं उनसे कहता हूँ कि प्रभू के सानिदे में बैठो प्रभू के सानिदे में बैठो कि आप नशे की शिकार हैं जाओ बैठो लेकिन शैदान बैठने नहीं देगा वो आपको परिशान करेगा उठवाएगा प्रभू के सानिदे में बैठो हमारे आश्रम के दर्शन बहुन में चमतकार और चिन प्रगट होते हैं प्रति दिन विबिन प्रगार के रोगों से लोगों को छुटकारा मिलता है अलग अलग प्रगार के बंदनों से लोगों को छुटकारा मिलता है घोर शराबियों को शराब के बंदन से चुटकारा मिलता है प्रभू के सानिद्ध में ये होता है प्रभू की उपस्थिती में ये होता है हम पढ़ेंगे स्तोत्र बानबे में स्तोत्र बानबे उसके वाग के 14 और 15 में वहां लिखा हुआ है वे प्रभू के मंदर में रोपे गए हैं वे हमारे इश्वर के प्रांगन में फलते फूलते हैं वे लंबी आयू में भी फलदार हैं वे रसदार और हरे भरे रहते हैं और एक बार सुन लिजिए वे प्रभू के मंदर में रोपे गए हैं वे हमारे ईश्वर के प्रांगने में फलते पूलते हैं वे लंबी आई में भी फलदार हैं यानि बुढ़ापे में भी फलदार हैं और वे रजदार और हरे भरे रहते हैं कौन? जो प्रभू के मंदर में रोपे गए हैं जो प्रभू के मंदर में रोपे गए हैं वे अपने व्रिदावस्ता में भी हरे बरे रहते हैं फल उत्पन करते हैं जब मदद तेरे सा मर गई तो इन दों अखबारों में और पत्रिकाओं में उनके बारे में लिखा जाता था मैं ट्रेन में सफर कर रहा था एक रेलवे स्टेशन पे पहुंस गया और वहाँ पे एक अंगरेजी की पत्रिकाओं मिली नारियों के लिए पत्रिकाओं थी समय था मैं उसका एडिटोरियल संपात की पढ़ रहा था किसी ने वहाँ पर मदर तेरेसा के बारे में लिखा था एक शब्द कुछ इस प्रगार था अंगरेजी में इन दे फ्रजाइल बाड़ी अब मदर तेरेसा वी कुड़ सी और फील अग़ाड एनी मदर तेरेसा के उस जरजर शरीर में हम ईश्वर को देख पाते थे और अनुभाग कर पाते थे जो प्रभू के सानिध में रहता है प्रभू के मंदर में रोपा गया है वह फल उत्पन करता है अपने व्रदावस्ता में भी फल उत्पन करता है और हरा बरा रहता है कौन जो प्रभू के मंदर में रोपा गया है तो प्रभू के मंदर में रोपे जाने का परिणाम यह है फलना फूलना वर्दावस्ता में भी हरा बरा रहना स्तोत्र सौला उसके वाकिया आठ में स्तोत्रकार कहता है मैं प्रभू को सदा अपनी आँखों के सामने रखता हूँ वो मेरे दाहने भी दिमान है मैं कभी विचलीद नहीं होँगा प्रभू के सानिद में रहने से क्या होता है क्या परिणाम है स्तोत्रकार कहता है मैं प्रभू को सदा अपनी आँखों के सामने रखता हूँ वो मेरे दाहने भी दिमान है मैं प्रभू की पस्तिती में जीता हूँ और नतीजा क्या है मैं कभी विचलीत नहीं होंगा परिस्थितियां कैसी भी हों परिस्थितियां कैसी भी हों मैं विचलीत नहीं होंगा स्तौत्र चाउंतिस उसके वाक्य छे में हम पढ़ते हैं प्रभू की और दिष्ठी लगाओ और आनंदित हो तुम फिर कभी निराश नहीं होगे स्तौत्र चाउंतिस वाके छे प्रभू की और दिश्ची लगाओ और आनंदित हो तुम कभी फिर निराश नहीं होगे मैं एक विवक को जानता हूँ जो बराबर आश्रम आया करता था शाम को करीब साथे पांच बजे वो आया करता था अपनी बैबल लेकर आता था सैकल पर वो प्रभू के सामने बैठता था वचन पढ़ता था प्रात्ना में लीन था एक डेड़ घंटा प्रात्ना करने के बाद जाय करता था प्रू जाता था इसे उसके जीवन का मकसद था कि मैं यूपी पुलीस बनूँगा और बड़े सबेरे उठकर वो दौड़ा भी करता था ऐसे एक दो साल बीट गए उसकी माने मेरे पास आकर कहा कि इस बेटे को समझा दीजी स्वामी जी कोई दूसरा काम पकड़ ली परिवार का सबसे बड़ा लड़का है ये बोलते रहता है मैं पुलीस बनूँगा मैंने उस लड़के को बहुत फटका रहा लेकिन वो चुपचा पाता था देखता था कि कब स्वामी जी की आश्रम में नहीं रहते हैं उस समय चुपचा पाता था बैठ जाता था प्रभू के सामने वचन कहता है प्रभू की और दिष्ठी लगाओ आनंदी थो तुम फिर कभी हताश निराश नहीं होगी जानते हैं उस बेटे ने प्रभू को नहीं छोड़ा वो बराबर आता था आता था यूपी पुलीज नहीं बना लेकिन एमपी पुलीज बन गया लेकिन पुलीज बना जरूर प्रभू की और दिष्ठी लगाने प्रभू के सानिदे में आने का परिनाम देखिये हम इस्यास नभी के ग्रंद के अध्याय 40 में पहते हैं इस्यास नभी अध्याय 40 उसके वाकि 30 और 31 में जवान भले ही ठक कर चूर हो जाएं और फिसल कर गिर पढ़ें किन्तु प्रभू पर बरोसा रखने वालों को नईस पूर्ती मिलती रहती है वे गरूर की तरह अपने पंक पहलाते हैं वे दवरते रहते कि तु ठकते नहीं वे आगे बहते हैं पर शितिल नहीं होते हैं एक बार और सुन लीजिए जवान भले ही ठक कर चूर हो जाएं और फिसल कर गिर पढ किन्तु प्रभू पर बरोसा रखने वालों को नईस पूर्ती मिलती रहती है अंगरे जीम इस कहनुआ दे दोस वेट फो दे लॉड बरोसा रखना नहीं बलकि जो प्रभू की प्रतिक्षा करते हैं प्रभू के सानिदे में रहते हैं जो प्रभू की प्रतिक्षा करते हैं इतना भी काम करें ठकते नहीं वे आगे बढ़ते हैं वो पर शितिल नहीं होते हैं जो प्रभु की प्रतिक्षा करने वाले हैं प्रभु के सानिद्य में रहने वाले हैं प्रभु के मंदर में रहने वाले हैं वे कभी ठकते नहीं वे आगे ही बढ़ते रहते हैं वे बीच में शितिल नहीं होते, प्रभू की मंदर की ओर देखने वाले, जाने वाले, प्रभू के मंदर में निवास करने वाले, उनको प्रभू का आनंद, प्रभू का सामल्थ प्राप्त होता है, स्तोधरकार कहता है मैं अपने आँखें पर वो तूंगे रूठाता हूँ कई वक्योतियों से मिलने को मिलता है मैं पूछता हूँ क्या कर रहे हैं पढ़ाई हो गई हैं अभी तैयारी में हैं कौन सी तैयारी भाई तैयारी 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 क्या करते हूं तैयारी में कई वक्युवतियां तैयारी कर रहे हैं और एजियूम लेकर यहां जूँम घूमकर थकए हैं मैं उनसे बोलता हूँ अगर तुम 14 गंटे तैयारी कर रहे हूँ 12 गंटे तैयारी में लगे हूँ 10 गंटे तुम पढ़ो और दो गंटे प्रभु के सानेदे में बिताओ उसके बाद बताओ ग्या हो रहा है यहन के सुसमाचार के अध्याए 15 वागे 5 में प्रभु कहते हैं मैं दाखलता हूँ और तुम डालिया हूँ जो मुझे में रहता है और मैं जिसमें रहता हूँ वही बहुत फलता है क्यों क्योंकि मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते तैयारी करो भी या लेकिन तैयारी में प्रभु के सानिधे में बैठने के लिए भी जगा होनी चाहिए क्योंकि वचन में लिखा हूँ जो प्रभु के मंदर में रोपे गया है वे फलते फूलते हैं मैं कई लोगों को बुलाता हूँ यह वक्योतियों को बुलाता हूँ और कहता हूँ कि आजाओ आसरम में एक मेहना प्रार्दा में बिताओ उसके बाद बताओ क्या होता तुमारे जीवन में प्रभु के सानिधे में बैठो मंदर में रोपे जाओ तुम फलोगे फूलोगे जो प्रभु के सानिधे में रहता है जो प्रभु की प्रतिक्षा में रहता हूँ उसे नईस फूर्ती मिलते रहती है हर बार जब आप रभु के सानिधे में जाते हैं आपको नईस फूर्ती मिलती है मैं अक्सर एक मुबाइल फोन का उदारन देता हूँ मान लीजी आपका मुबाइल फोन बहुत कीमती है लेकिन अगर उसके अंदर की बिजली समाप्त हो जाएं तो मुबाइल फोन किसी काम का नहीं है हम में से कई लोग इसी तरह है बड़े किमती हैं बहुत प्रतिभाएं हैं शक्ती हैं पढ़ने की शक्ती हैं काम करने की शक्ती है लेकिन अंदर से खोखले हैं अंदर स्फूर्टी की कमी है अंदर उर्जा की कमी है जब अंदर उर्जा आ जाएगी हम शक्तिशाली बन जाएंगे हमारी प्रतिभाएं और जदा पल्लवी तो जाएंगे पुश्पित हो जाएंगे इश्वर के निवास स्तान की और अपनी आँखें उठाएं जाएंगे जो मंदर में थे उसी तरह जब आप प्रभु के सानिदे में आएंगे और प्रभु के सानिदे में समय बिताना सीखेंगे प्रभु आपके जीवन में भी चिन और चमतकार प्रकट करेंगे हम प्रभु के पास आएं प्रभु के मंदिर में आएं प्रभु के सानिदे में आएं आईएम प्रार्टना करे तब ये सुदह ने वाद देते हैं इन सुन्दर शनों के लिए तेरे पवित्र वचनों के द्वारा तू हमसे बूल रहा था बारे साल के उमर में तूने मामरिम से कहा कि आप नहीं जानते थे कि मुझे अपने पिता के भवन में होना है आप नहीं जानते थे कि मैं अपने पिता के भवन में होंगा पिता के भवन से दूर जब उड़ाव पुत्र गया उसकी जिंदगी कितने कष्ठ दायक बनी हम भी पिता के भवन से दूर चले जाते हैं भुद्ऄस के गता हुआ dari में हेमारी जिंदगी भी कितनी कश्थ दायक बन जातिये जिल प्रभु में उड़ाओ कुतर की तरह वापस आने कि गृपादी जिए Lira उपस्तिती में वापस आने की गृपादी जिए टेरी उपस्तिती के हैसास करने कि गृपादी जीए, स्तोतरकार कहता है कि तेरी उपस्तिती में मुझे परिपूर्ण आनन्द मिलता है, in your presence is the fullness of joy, तेरी उपस्तिती में मुझे परिपूर्ण आनन्द मिलता है, तेरी उपस्तिती में मुझे संपूर्ण संतुष्टी मिलती है, जिस तरह सामूल के जीवन में, सियास के जीवन में और जैकरिया के जीवन में जो मंदिर में थे बरचिन और चमतकार तुने प्रगट गया उसी तरह मेरे जीवन में भी आईए मुझे प्रार्थना का बरदान देजिए मुझे प्रभु के सानिते में रोपे जाने का बरदान दिजिए धन्यवाद जैसु धन्यवाद